दोस्तों, स्वागत है आपका। आपको पता लग चुका होगा कि SSC GD का एग्ज़ाम कुछ शिफ्ट का कैंसिल हो चुका है, जिसका री एग्ज़ाम अब एक नई डेट को कराया जाएगा, जिसका ऑफिशियल नोटिस एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो 20 मार्च को ही ये एक SSC GD के लिए ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है, the computer based exam for constable GD in Central Armed Police Forces SSF and Rifleman in Assam Rifles examination. यहाँ पर इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि 20 फरवरी से लेकर 7 मार्च तक के जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराए गए हैं उनको कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से कुछ डेट और कुछ शिफ्ट के एग्ज़ाम कैंसिल करके री एग्ज़ाम कराया जाएगा। और कब कराया जाएगा तो वो कराया जाएगा 30 मार्च को, जिसके एडमिट कार्ड एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड कर सकेंगे। किस किस का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, क्या रीज़न रहे हैं जिनके कारण एग्ज़ाम रद्द किया गया है, जिन बच्चों का एग्ज़ाम अच्छा गया है क्या उन पर इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा या नहीं, answer key कब तक आएगी, इन सभी विषयों पर बात करेंगे। बात करें एग्ज़ाम कैंसिल होने के क्या कारण रहे, तो दोस्तों कुछ कैंडिडेट्स द्वारा ही बताया जा रहा था कि सिस्टम हैंग हो रहे हैं, चलते एग्ज़ाम में सिस्टम रुक गया बट टाइम एक्स्ट्रा नहीं मिला। कुछ सेंटर पर सिस्टम बदले गए जिसके कारण कई अभ्यर्थियों को परेशानी हुई। ऐसी कई अलग-अलग टेक्निकल रीज़न रहे हैं। और जिस जिस एग्जाम सेंटर पर ऐसा हुआ है, एसएससी ने एक लिस्ट जारी की है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। City by city exam centre के नाम, डेट के साथ अभ्यर्थियों की संख्या बताई है। आप जिस रीजन से हो अपना सेंटर सिटी के साथ यहाँ पर मैच कर लेना। टोटल इक्यासी सेंटर इस लिस्ट में शामिल हैं। आप अपना सेंटर, सिटी, डेट और शिफ्ट के साथ मैच कर लेना, क्योंकि जो इस लिस्ट में है सिर्फ उन्हीं का री एग्जाम होना है। अधिकतर यहाँ पर सेंट्रल रीजन आपको देखने को मिलेगा। आप अपनी शिफ्ट, सेंटर और डेट के साथ मैच कर लेना। जैसे कि यहाँ पर एलन हाउस सेंटर जो कानपुर सिटी में है, उसकी सेकंड शिफ्ट पाँच मार्च की कैंसिल हुई है। उसी तरह एलन हाउस की ही चौथी शिफ्ट कैंसिल हुई है जो सात मार्च को थी। यहाँ पर और भी देखें तो एक सेंटर आर्य महिला पीजी कॉलेज है जो वाराणसी में है, उसकी 24 फरवरी की फर्स्ट शिफ्ट, 20 फरवरी की फर्स्ट शिफ्ट और 6 मार्च की फोर्थ शिफ्ट कैंसिल हुई है। दोस्तों, इस तरह टोटल इक्यासी सेंटर के सोलह हज़ार एक सौ पिचासी कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, जिनका 30 मार्च को फिर से पुनः एग्ज़ाम कराया जाएगा, जिसके एडमिट कार्ड अलग से जारी होंगे। और रही बात answer key की, तो अब answer key एक या दो अप्रैल के बाद ही आएगी। और जिसका एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है उन्हें किसी बात की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। हो सकता है कि इनमें से कुछ बच्चों का पेपर काफ़ी अच्छा गया होगा, तो कुछ का पूरा एग्ज़ाम सॉल्व ही नहीं हो पाया होगा टाइम की कमी के कारण।
तो उनके लिए ये अच्छा है कि एक मौका और मिल गया। इसी के साथ जिन कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ है उनके रिजल्ट पर जो अब बाद में एग्ज़ाम होगा उसका कोई इफेक्ट पड़ेगा या नहीं, तो दोस्तों आपके मार्क्स अच्छे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नॉर्मलाइजेशन ऐसी प्रोसेस है जो कुछ के लिए बुरी साबित होती है तो कुछ के लिए अच्छी, लेकिन ऐसी परिस्थिति में अधिकतर लाभ उसी को मिलता है जिसका एग्ज़ाम पहले होता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।